हेलो दोस्तों, unique knowledge channel GK Hub में आपका वेलकम। हाँ, बिना लेट किए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। हाँ, एक, निम्न में से किस वैज्ञानिक ने विकासवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? A Darwin, B Maxwell, C Newton, D Johnson. Correct answer option A Darwin. दो, किस यंत्र के द्वारा सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है? A photovoltaic cell, B Daniell cell, C dry cell, D galvanic cell. Correct answer option A photovoltaic cell. तीन, निम्नलिखित में से कौन कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक है? A quartz, B mica, C silica, D इनमें से कोई नहीं। Correct answer option C silica. चार, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया था? A Maxwell, B Pascal, C John Dalton, D Newton. Correct answer option C John Dalton. पाँच, वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ए अपकेंद्रीय, बी अभिकेंद्रीय, सी उपरोक्त दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए अपकेंद्रीय। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आए होगी और हाँ, आप अपना लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। Thank you all.